परवस्त्रे असकरीम सीतां न तो हम राम बल्लभां जानकी माता की बंदना कर रहे हैं उद्वो इस्थिति अर्थात पालन उत्पत्ति पालन प्रले में जो हे तु है उद्ववस्तिति संगार कारणी किसी ने का कि स्री सीता जी को ये उत्पत्ति पालन प्रले से क्यों जोड़ने स्रीष्टि को उत्पन करना तो ब्रह्मा जी का काम है पालन करना भगवान विश्णों का काम है संगार करना भगवान शिव का काम है तो इसका उत्तर यह है कि ब्रह्मा जी स्रिष्टी को उत्पन करते हैं पर स्रिष्टी को उत्पन करने की शक्ति तो चाहिए पालन करने की शक्ति भगवान नारायन को चाहिए और स्रिष्टी को संगार करने की शक्ति, भगवान शिव को चाहिए, तो स्री सीताजी शक्ति स्वरूपा है, यह परमात्मा की शक्ति है, अर्थात परमात्मा की शक्ति का सहारा पाकर ही, ब्रह्मा स्रिष्टी का उत्पत्ति करते हैं, भगवान विश्टु पालन करते हैं, और भगवान रुद्र संगार करते हैं। किसकी शक्ति से वो श्री जानकी जी है। उद्ववस्थित संगार कारणी। क्लेश हारणी। सारे क्लेश दूर होते हैं। जनक नरेंद्र नंदनी श्री जानकी जी की कृपा से। आहाँ वे भग्ति होकर क्लेश का हरन करती हैं सर्वश्रेयस करीम और वे शक्ति होकर तो ब्रह्मा को निश्णु को और शिव को स्ष्टि के उत्पत्ति पालन प्रले की शक्ति देती हैं भग्ति होकर क्लेश का हरन करती हैं लक्षमी रूपा होकर कि श्रेयस प्रदान करती हैं सरवस्रेयस करीम समस्त श्रेय देने वाले प्रेक अधुट बात इस मंत्र में श्री तुल्सिदास जी से किसी ने पूछा कि आप श्री जानकी जी को प्रनाम कर रहें कौन सी जानकी जी को जो उत्पत्र पालन प्रलाय कराती उन जानकी जी को तुलसिदासी भूल नहीं तो के शारन करने वाली जान की जी को नहीं अच्छा समझ गयुद श्रे देने वाली श्रीजान की जी को नहीं फिर किसे प्रणाम कर दें यह तो सब प्रभाव हैं पर हम प्रभाव के कारण श्री जानिकी जी को प्रणाम नहीं कर रहें भाव के कारण कर रहें और भाव कौन सा है तो बड़ा सुंदर उत्तर दिया न तो हम राम बल्लभाम हम तो श्री राम बल्लभा जानिकी जी को प्रणाम करते हैं क्योंकि पूज नहीं है प्रिय परम जहां ते मानी सवही राम के नाते न तो हम राम वल्लभाम हम माता के रूप में वंदना करते सिरपर सीता राम फिकर फिर क्या करना सिर्पर सीता राम ठेकर फिर क्या करना बिगडे बनेंगे काम ठेकर फिर क्या करना फितुर घुवर श्री जान की मईया फिर क्यों परेशान हो भईया कटेंगे कष्ट तमाम ठेकर फिर क्या करना सिर्पर सीता राम ठेकर फिर क्या करना जोजन राम कथा सत संगी तिन के सहा एक श्री बजरंगी अतुलित बल के धाम ठेकर फिर क्या करना अब राजेस न आह भरो तुम नहीं व्यर्थ परवाह करो तुम रटो राम जी का नाम ठेकर फिर क्या करना सिर्पर सीता राम ठेकर फिर क्या करना सिर्पर सीता राम ठेकर फिर क्या करना माता की बंदना करने न तो हम राम बल्लभाम राम प्रिया श्री जानिकी जी की बंदना कर राम और क्या नाता चाहिए छोड़ सब नाते बस मान यही नाता पिता रगुनात जी श्री जानिकी जी माता इसी भाव गंगा में डुब की लगाए जा सीता राम सीता राम सीता राम गाए जा जान की माता की वन्दना के बाद श्री राम जी की वन्दना और जिनकी माया सारे जग को नचाती सब जग को रही नचाए हरी माया जादू गरनी अति अद्भुत खेल रचाए हरी माया जादू गरनी कोया को पार न पावे ये सब को नाच न चावे कोई या को पार न पावे ये सब को नाच न चावे दुख में सुख को दरसाए हरी माया जादू करनी पति अदभुत तेल रचाए हरी माया जादू करनी इसलिए भाईया जो माया सब जगें न चावा जिसकी माया और उस माया की निब्रती उसी की कृपा से होती देखो भाईया भगवान के पास ये दो शक्तिया हैं दोनों भगवान के हैं एक है भगवान की माया और एक है भगवान की भक्ति भगवान के हाथ में दोनों ही हैं भगवान की माया भी और भगवान की भक्ति भी जब कोई भगवान के समक्ष जाता है प्रणाम करता है भगवान पूझते बोलो क्या चाहिए बोलो क्या चाहिए माया चाहिए या भक्ति तो भक्त पूझता है कि महराज दोनों में अंतर क्या है भगवान बोले देखो एक ही अंतर है क्या है का अगर तुम्हें नाचना हो तो माया ले जाओ और तुम्हें मुझे नचना हो तो भक्ति ले जाओ क्यों? का जीव जिसके बस में रहे उसका नाम माया है और भगवान जिसके बस में रहे उसका नाम भक्ति है और भक्ति के राज्य में तो भगवान मृत्य करते हैं, भगवान के राज्य में सारा संसार नाचता है, पर भक्ति के राज्य में भगवान नाचते हैं, और श्रीधाम ब्रंदावन के निवासी रसिक जन इस सत्य से भली वहां थी परिचित है। श्री कृष्ण कहते हैं ब्रंदावनं परिट्यज्य पाद मेकम नगच्छती। एक चरण भी श्रीधाम ब्रंदावन को छोड़कर में कहीं नहीं जाता। क्या करते हैं नाचते हैं यहां ताहि अहीर की छोहरियां छचिया भरी छाच पे नाच नचावें। किसी ने भगवान श्री कृष्ण से कहा कि आप व्रंदावन के राजा होकर व्रंदावन में नाचते हैं। भगवान बोले मैं व्रंदावन का राजा नहीं। मैं तो द्वारिका के राजा है। द्वारिका का रज राजा है। और भगवान बूने श्रीराधिकाजी के राज नाचते हैं। क्यों उन्हें श्री राधिकाजी तो भक्ति स्वरूपा हैं, आहलादनी शक्ति हैं, तो मानो दुनिया को भगवान श्री कृष्ण यही दिखाते हैं, क्या, कि माया के राज्य में, भगवान की माया के राज्य में सारा संसार नाचता है, और भक्ति के राज्य में भगवान नाचते हैं, यह भक्ति की विशेस्ता है, भगवान कहते हैं, कि माया को ले जाओगे, तो तुम नाचोगे, और भक्ति को ले जाओगे, तो हम नाचेंगे, नाना भाति नचायो, भक्तन्य मोकुं नाना भाति, और इसलिए भक्ति की अपनी महिमा है, बंदे हम, तमशे शकारण परम रामा खिमेशम हरिम ऐसे सच्चिदानन्द ब्रंभ श्री रामजी को श्री तुसिदाशि जी सच्चिदानन्द ब्रंभ के रोप में निरूपित करते हैं और ठीक उसी तरह जैसे भगवान श्री शंकराचारी ने ब्रंभ निरूपन किया है तभी तो रज्जव यथा एर ब्रह्मा का उदाहरन दिया गया और श्री राम जी की वन्दना के बाद नाना पुराण निगमागम सम्मतम रामायन निगिदितम क्वचि धन्यतोपि स्वांत सुखाय तुलसी रगुना अथगाथा भासा निवंद मति मंजुल मातनुति श्री राम चरितमानस के बादें नाना पुराण निगमागम पुराण निगम आगम सम्मत ये ग्रंत है श्री राम्चरित मानस पुरान सम्मत है, श्री राम्चरित मानस शुरुति सम्मत है, श्री राम्चरित मानस साष्ट सम्मत है, अज़ा देखो तीन से जुड़ा, पुरान भथ्ति देकर मन को आस्थावान बनाते हैं, शास्त्र नियमों का निरूपन करके जीवन को व्यवस्था देते और वेद ज्ञान देकर अस्थित्व का अनुभव कराते और हमारे जीवन का चरम परम लक्ष यही है अस्थित्व का अनुभव अब भगवदी आस्था और जीवन में नियमान कूल व्यवस्था आस्था व्यवस्था अस्थित्व की अनुभूती इन तीनों की सम्मति से यह श्री राम चरित्मानस अर्थात श्री राम चरित मानस पढ़ने वाला नेतिक दृष्टी से द्यवस्थित होगा, भक्ति की दृष्टी से आस्थावान होगा, ज्यान की दृष्टी से अस्थित्व का अनुभव करने वाला होगा नाना पुराण निग्मा गम सम्मतम तन से सतकर्म, मन से सदभाव, बुद्धी से सदविचाद जग की सेवा खोज अपनी जग की सेवा खोज अपनी प्रीत प्रहु से कीजिए जिन्दगी का राज है यह जान कर जी लीजिए यही जीवन का सत्य है देखो कुछ न कुछ किये बिना हम नहीं रह सकते किसी न किसी को माने बिना नहीं रह सकते कुछ न कुछ जाने बिना नहीं रह सकते तो कुछ न कुछ किये बिना तन के इस्तर पर नहीं रह सकते तो तन से सतकर्म किसी न किसी को माने बिना नहीं रह सकते तो भगवान को माने, कुछ न कुछ जाने बिना नहीं रह सकते, बुद्धी के इस्तर पर तो अपने आपको जाने, यह रामचरित मानस निगम पुरान और शास्त्र सम्मत है, पर श्री तुसिदाज जी कहते हैं, यद्य पिरामायने निगिदितम, पर क्वचिद अन्यों पि कुछ और भी, अरे भाई इस से कुछ और क्या है? का कि भाई शास्त्र पुरान श्रुति संमत्त यह ग्रंत है, लेकिन इसमें महापुरुजों की बाने, संत जनों की बानी, आप तो वाक्यम प्रमानम, वह भी तो कहा ही जाता है, तो आप तो जनों की बानी है, भगवन ना का विशेश प्रभाव है यहिमा रगुपति नाम उदारा क्वचित अन्यों भी कि इस तरह श्री राम चरित्मानस के स्वरुप का विवर्णन करते हैं लेकिन एक बात है यह कथा कहते किसके लिए कि स्वांतह सुखा है अपने अन्ता करण के सुख के लिए